Chirag Paswan का आपने लक्ष्यधार भाषण सुना होगा। लोकसभा में वो दावा कर रहे थे कि चालीस में से चालीस सीटें नरेंद्र मोदी और भारतीय जनता पार्टी के झोली में डाल देगी Bihar की जनता। ऐसा दावा चिराग पासवान ने अविश्वास प्रस्ताव के दौरान जो भाषण देना था पार्टी की तरफ से, पार्टी के नेता होने की हैसियत से, तो वो अमित शाह की तरफ देख करके बार बार ये कह रहे थे। लेकिन कुछ दिनों पहले हमने आपको खबर दिखाई थी कि चिराग पासवान ये दावा कर रहे हैं कि जमुई से वो चुनाव लड़ेंगे और हाजीपुर से उनकी मां चुनाव लड़ेगी। अब बताइए कि इतने पढ़े लिखे हैं, हालांकि इंजीनियरिंग बीच में ही उन्होंने छोड़ दी, उसके बाद राजनीति में उनके पिताजी उनको लेकर के आए, जमुई से वो लोकसभा के एम पी चुन करके पहुंच गए, फिल्मों में भी कैरियर आजमाया लेकिन वहां चले नहीं, तो राजनीति को ही अपना घर द्वार सब कुछ समझ बैठे। लेकिन चिराग पासवान को आमतौर से सुना गया है कि वो nitish kumar पर हमला करते हैं, लेकिन बहुत तरह की ऐसी बातें हैं सियासत में, वो रिजर्व होकर के बात करते हैं। लेकिन कितनी हल्की बात करते चिराग पासवान नजर आ रहे हैं कि जमुई में तो वो खुद चुनाव लड़ेंगे और जो बाप की विरासत है, पिताजी की विरासत है हाजीपुर में, उसे बचाने के लिए वो अपनी मां को हाजीपुर से चुनाव लड़ाएंगे। पशुपति कुमार पारस उनके चचा हैं, राजनीति में दोनों का झगड़ा हुआ, पार्टी टूट गई, कई मेंबर ऑफ पार्लियामेंट उनकी तरफ चले गए। चिराग अपनी रोशनी अकेले लेकर के चारों तरफ Bihar में फैलाने का प्रयास करते रहे। लेकिन चिराग पासवान की जिहालत देखिए कि वो ये कह रहे हैं कि हमारी जो मां है वो हाजीपुर से चुनाव लड़ेगी, यानी हमारे पिताजी की विरासत को बचाने की जिम्मेदारी मां के कंधों पर उन्होंने डाल दिया। अब बताइए कि चिराग पासवान को इतना तो कम से कम जानना चाहिए, राजनीति में है, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट में है, साफ सुथरे दिखते भी हैं, खूबसूरत भी हैं, और उनके पार्टी के नेता ये कहते हैं कि रामविलास पासवान की छवि जो है चिराग पासवान में नजर आती है। हालांकि इस मामले को लेकर के उनके जो बहनोई हैं साधु पासवान, वो लगातार चिराग को नीचे दिखाने और सियासत में बिल्कुल बच्चा और फर्जी और नकली पासवान बताने का प्रयास करते हैं। चिराग पासवान ने जो दावा किया कि हमारी मां जो है वो हाजीपुर लोकसभा सीट से चुनाव लड़ेगी, तो चिराग पासवान को समझना चाहिए कि उनकी मां रिजर्व कैटेगरी में नहीं आती हैं। अब किस नजरिए से उन्होंने कह दिया, कैसे बोल दिया, यानी कहा यह जाता है कि कम से कम अकल तो लगानी चाहिए ना कि वो सीट रिजर्व में है, रामविलास पासवान वहां से चुनाव लड़े हैं, उसके बाद उनके जो चचा हैं यानी रामविलास के जो भाई हैं पशुपति कुमार पारस, मौजूदा समय में वो वहां के लोकसभा के एम पी हैं, वो चुनाव लड़ेंगे। कोई भी लड़ेगा रिजर्व कैटेगरी का लोग, वो आरक्षित सीट है तो जिसको आरक्षण मिला होगा संविधान के अनुसार वही चुनाव लड़ेगा। उन्होंने अपनी मां को चुनाव लड़वाने की बात कह दी। आखिरकार इस तरह की जो बचगानी बात है वो क्यों कर सकते हैं चिराग पासवान? किस वजह से उन्होंने कह दिया कि हमारी वहां वहां से चुनाव लड़ेगी? चिराग पासवान को थोड़ा सोच समझ करके बोलना चाहिए। जमुई में उनकी जो दावेदारी है वो तो ठीक है, जमुई से वो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट भी है, वहां से वो चुनाव लड़ भी सकते हैं, दावा भी कर दिया। लेकिन उन्होंने जो हाजीपुर को लेकर के दावा किया कि मेरी मां वहां से चुनाव लड़ेगी, इस बात में समझिए कि जरा सा भी दम नहीं, उनको अकल लगानी चाहिए। पढ़े लिखे व्यक्ति हैं, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है, कम से कम इतना तो पता होना चाहिए कि वो रिजर्व सीट है और रिजर्व सीट पर वही व्यक्ति लड़ेगा जो रिजर्वेशन की कैटेगरी में आता है। लेकिन चिराग पासवान ने बोलते बोलते फ्लो फ्लो में बोल दिया होगा शायद, इसलिए ऐसा लग रहा है। लेकिन चिराग पासवान को हो सकता है बाद में होश आए और वो कहें कि नहीं नहीं मेरी मां चुनाव वहां से नहीं लड़ सकती है। चिराग पासवान हो सकता है कि आइंदा बोले तो इस भूल चूक की जो सुधार है वो खुद से कर सकते हैं।